आज हम बनाएँगे ब्रेड पकौड़ा जिसमें 2in 1 का स्वाद है। पकौड़ा एक स्वाद दो। हेलो दोस्तों, आप सभी लोगों का RC masala kitchen में स्वागत है। रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। तो चलिए पकौड़ा बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए हमने पाँच बॉयल आलू लिया है, इसको हमने ठंडा करके छील लिया है। इसको फॉक की मदद से हम मैश कर देंगे। आप चाहें तो इसे मैशर से भी मैश कर सकते हैं। तो इसको बिल्कुल महीन सा मैश करना है, इसमें बिल्कुल भी गुठली नहीं होना चाहिए। तो देखिए हमने आलू को अच्छे से मैश कर लिया है। अब पैन में हम एक चम्मच ऑयल गरम करेंगे। ऑयल गरम हो चुका है। एक चम्मच इसमें बारीक कटी हुई लहसुन, एक चम्मच बारीक कटी हुई अदरक, तीन बारीक कटी हुई हरी मिर्च डालेंगे और सारी चीज़ों को अच्छे से हम चलाते हुए भून लेंगे। पंद्रह से बीस इसमें बारीक कटा हुआ करी पत्ता ऐड करेंगे और इसको भी हम भून लेंगे। तो देखिए ये अच्छे से भुना चुका है। अब इसको हम गैस पर से उतार लेंगे और मैश किए हुए आलू में इसका हम तड़का दे लेंगे। तो इस तरह से तड़का देने से आलू के मसाले का स्वाद बहुत अच्छा आएगा। अब बारीक कटी हुई धनिया पत्ती ऐड करेंगे, स्वाद के अनुसार नमक ऐड करेंगे, आधा चम्मच हल्दी पाउडर ऐड करेंगे और सारे चीज़ों को हम अच्छे से मैश कर लेंगे। तो देखिए ये अच्छे से मैश हो चुका है। तो ये हमारा आलू का मसाला जो है बहुत अच्छे से तैयार हो चुका है। अब इधर हमने देखिए पांच ब्रेड स्लाइस लिए हैं, तो ये बड़े वाला ब्रेड स्लाइस लेने हैं। अब इसके हम किनारे को काट लेंगे, जो ब्राउन वाला पार्ट है इसको चारों तरफ से हम काट करके निकाल देंगे। तो देखिए हमने ब्रेड के ब्राउन पार्ट्स को काट के निकाल दिए हैं और ये ब्राउन पार्ट जो है इससे हम ब्रेड क्रम्स बना सकते हैं। तो देखिए एक हम ब्रेड को लेंगे और इसको सरफेस पे रख करके इसको हम बेलेंगे। तो इसको बेल करके बिल्कुल हमें पतला सा कर लेना है। तो देखिए इस तरह से हमने इसे पतला सा कर लेना है। तो सारे हमने इसी तरह से सारे ब्रेड्स को बेल लिए हैं। अब एक ब्रेड्स को लेंगे और जो हमने आलू का मसाला तैयार किया था इसको ब्रेड्स के ऊपर रख करके इसको चम्मच से अच्छे से प्रेस करते हुए इसको पूरे ब्रेड में लगा लेंगे। तो इस तरह से हम पूरे ब्रेड में लगा लेंगे। बिल्कुल पतला सा लगाना है, मोटा सा नहीं लगाना है, नहीं तो फोल्ड करने में दिक्कत होगी। तो देखिए इस तरह से हमने लगा लिया है। अब ब्रेड के एक तरफ से किनारे से हम पकड़ेंगे और इसको मोड़ते हुए हल्का सा प्रेस करते हुए हम दोनों चारों तरफ से इसको पकड़ पकड़ के अच्छे से हम फोल्ड कर लेंगे। तो इस तरह से फोल्ड करने के बाद थोड़ा सा हम हाथ से अच्छे से रोल कर लेंगे, जिससे अच्छे से चिपक जाएगा। तो देखिए आलू होने की वजह से ये रोल बहुत अच्छा बन गया है। तो इसी तरह से सारे ब्रेड्स की हम रोल बना लेंगे। तो देखिए हमने सारे ब्रेड्स के रोल बना लिए हैं। अब इधर दो मीडियम साइज़ के लच्छे में कटे हुए प्याज लेंगे, आधा चम्मच नमक ऐड करेंगे, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालेंगे और दो चम्मच हम इसमें बेसन ऐड करेंगे। तो पहले हमने एक चम्मच बेसन ऐड किया है, दो पिंच हींग ऐड करेंगे और अच्छे से हम इसको प्याज के साथ मैश करेंगे। तो देखिए हमें इसका एक पेस्ट बनाना है, तो एक हमें ये ठीक सा पेस्ट बनाना है। तो इस तरह से देखिए हमने पानी डाल डाल के थोड़ा थोड़ा करके पेस्ट बना लिया है इस तरह से। तो इसी तरह से गाढ़ा सा पेस्ट बनाना है। अब एक हम ब्रेड को रोल को लेंगे और इसमें हम प्याज के लच्छे को अच्छे तरह से चारों तरफ से लगा लेंगे। तो देखिए इस तरह से हमने कोटेड कर लिया है। अब इधर हम ऑयल गरम किए हैं। अब गरम ऑयल में इसको हम रख देंगे।
तो हम गैस का फ्लेम जो है मीडियम रखेंगे। तो मीडियम फ्लेम पर ही इसे हम फ्राई करेंगे। तो इस तरह से देखिए, पैन में जितना एक बार में आए बस उतना ही डालना है। अब ऊपर से भी हम तेल डालेंगे, जिससे क्या होगा कि हमारे पकौड़े नीचे भी इसे सेकेंगे और ऊपर से भी गर्म तेल डालने पर थोड़े से ये कड़े होंगे और सेकेंगे। तो इस तरह से हम तेल डालते रहेंगे। जब एक तरफ से हमारा सुनहरा हो जाएगा तो इसको हम पलट लेंगे और पलट करके इस तरह से हम चारों तरफ से इसे घुमा घुमा करके क्रिस्पी कर लेंगे। तो देखिए ये चारों तरफ से हमने घुमा करके अच्छे से इसको क्रिस्पी कर लिया है। अब इसको हम निकाल लेंगे। तो देखिए इस तरह से हमने निकाल लिया है। बाकी बचे हुए ब्रेड पकौड़े को भी हम इसी तरह से फ्राई कर लेंगे। तो देखिए ये हमारा फ्राई हो चुका है और कितना क्रिस्पी और कितना एकदम अलग तरीके का बना हुआ है। तो इसे हम सर्व कर लेते हैं। तो इसे हम टमाटो केचप, धनिया की चटनी के साथ सर्व करें। दोनों के साथ इसका कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा होता है। तो देखिए ये कितना अच्छा बना हुआ है, एकदम अलग तरीका का ब्रेड पकौड़ा है जिसमें आपके आलू और प्याज दो स्वाद मिलेंगे। तो आइए आपको काट करके दिखाते हैं। तो देखिए ये कितना अच्छा बना हुआ है, अंदर से आलू कितनी स्टफिंग बनी भरी हुई है। तो दोस्तों ये हमारी रेसिपी आपको कैसी लगी, अच्छी लगी हो तो लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट्स करिए और हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ।